हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, पेंशनर्स की जो है पेंशन में हो रही है कटौती। जब से स्पर्श का इम्प्लीमेंटेशन हुआ है, कई लोगों के जो पेंशन है वो कट के आ रही है। और इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि उनको जो पेंशन मिलनी चाहिए थी वो बैंक जब तक थे तब तक तो ठीक आ रही थी, लेकिन स्पर्श में जो है उनकी पेंशन घट के आ रही है। तो दोस्तों, कुछ स्टेप्स हैं जिसको कि आप ज़रूर करें जिससे कि आपकी पेंशन में कोई दिक्कत ना हो। पहले चीज़ दोस्तों ये है कि जिस तरीके से बैंक में या बैंक आपको टाइमली मैसेज करता है, अगर आपका बैंक में PAN card updated नहीं है, क्योंकि आपका जो पेंशन बैंक से आती थी, अब क्योंकि स्पर्श से आपकी पेंशन आ रही है तो आपको ये मेक श्योर करना है कि स्पर्श में भी आपका सेम वही प्रोसेस होगा, लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना है, खुद अपना अपडेट करना है। अगर आप खुद आपका PAN card पहले चेक कीजिए पर्सनल डिटेल में, अगर PAN card updated नहीं है तो फिर ऑटोमेटिकली आपका दुगना टीडीएस कट के आएगा। वो रिफ़ंड का चक्कर बाद में पड़ेगा जब आप रिफ़ंड लेने जाएंगे, लेकिन अभी तो आपको कट के आएगी। तो सबसे पहली चीज़ है कि PAN card आप अपडेट कर लें। अगर स्पर्श के माध्यम से PAN card update करने में टाइम लग रहा है तो डायरेक्ट रिकॉर्ड ऑफिस को जो है अपना स्क्रीनशॉट भेजें, जिससे कि वो फटाफट वेरीफाई कर लें, क्योंकि अनटिल एंड अनलेस आपका PAN card updated है तब तक आपको जो है ये आपका पेंशन है वो कट के आएगा। तो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पर्श की तरफ से भी इंटीमेशन है। और कई बार क्या है कि आपको नहीं पता चलेगा, अगर आप नहीं प्रॉपरली चेक करते तो काफ़ी टाइम बाद आपको पता चलेगा कि आपके क्या बहुत सारे पैसे कट गए। तो हर महीने अपनी पे स्लिप ज़रूर चेक करें और उस पे स्लिप में जो है अगर कहीं टीडीएस का आ रहा है और उसके बाद आपका PAN card updated नहीं है, PAN card update करें। इनकम टैक्स टैक्स वाली वेबसाइट पे भी जाके, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इनकम टैक्स की वेबसाइट पे आपका डेटा अपडेटेड नहीं है, तो वहाँ से भी आ, आपका जो है जो टीडीएस है वो ज़्यादा डिडक्ट होता है। तो दोस्तों, अपनी जो आपको पेंशन मिल रहा है वो आपको पूरा मिले, उसके लिए अब आपको स्पर्श में खुद ही जो है अपना का पूरा का पूरा जो है क्रिएट करना पड़ेगा। दोस्तों, MSP के लिए जो है अब उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए जो है मांग तेज़ हो चुकी है। और अब जो है आपको पता है कि दिल्ली में ऑलरेडी धरना प्रदर्शन चल रहा है, कई सारी रैलीज़ भी की जा रही हैं कि जिससे कि सरकार के सामने जो है MSP की जो JCOS जवानों की जेन्युइन मांग है उसको रखा जा सके। इसके अलावा दोस्तों 21 नवंबर को आपको पता ही है कि इसका जो है एक बार फाइनल सुनवाई है और उम्मीद की जा रही है कि 21 नवंबर को जो है आप अब जो जवान है JCOS है उनको उनका हक मिलेगा। तो दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, स्पर्श पेंशनर्स के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन ज़रूर दबाएं।